आज हमारे बीच में रॉक्टर शुक्वीट पादे तो थ्री टाइम गेड़ेट है और डॉक्रेट है इनके थाइसो इस्टुगांस है इनों इनके अंगा में रसर्च किया और सच्छे बड़ी बात यह है कि इनके उपर डॉक्टिकेट जारी हुआ संदपुर से इनके उपर डॉक्टिकेट जारी हुआ है इसमें गुलाब का फूल है और गुलाब के फूल से सौ साल तक फूल जाएगी नहीं वो पूना हड़ आफस ने जारी किया है तो सुधिर जारे जी के बारे में मैंने आपको बताया है अब यह आपको के मुखातिक है किसानों ने आत्मत्या की है इसलिए उसको आत्मत्या करने वाले लोगों का कब्रस्तान कहा जाता है उसमें इनोंने इंसानियत का काम किया है उसकी वज़े से इने कब्रस्तान में खिला हुआ इंसानियत का फूल माना जाता है 21 देशों के राजदूते ने इनका सम्मान भी किया है ये 55 बच्चेओं का समाल करती है अन वस्त्र निवारा तथा उनकी शिक्षा का पूरा जिमा इन्होंने उठाया है इसके वज़े से इनके कार्ये को देखते हुए इनका भी डाक टिकट कल जारी कर दिया गया है एक तो इनका 16 दिसम्मर को हैपी बर्डे था इसलिए भारत सरकार के डाक विभाग ने इनका 16 दिसम्मर का हैपी बर्डे का भी डाक टिकट जारी कर दिया है इसके अलावा हम लोगों का हिंदुस्तान का पहला डाक्टिकट जारी किया है जिसको रोज याने गुलाब का फूल उसके उपर चपा हुआ है और ये ऐसा डाक्टिकट है कि जिसमें इस गुलाब की खुजबू 100 साल तक महिकती रहेगी विश्व में ये अपने आप में बहुत बड़ा कीरतिमान है और मैं भारत सरकार के डाक विभाग का विशेश रूप से महाराष्ट एंड गोवा सरकल भारत सरकार का डाक विभाग उनका मैं बहुत ही आभारी हूँ उन्होंने इसके लायक मुझे समझा कांचनबीर जी को इस तरीके का डाक टिकट कल जारी करके हमारा पुने डिविजन में हमारा सम्मान कर दिया नमस्कार मैं कंचनबीर बोल रही हूँ आँ मैं यवतमाल से हूँ मैं जो किसानों ने आत्मात्या की हुए उन बच्चों के लिए कार्य करती हूँ उन बच्चों के लिए मैं कार्य करती हूँ और मैं चाहती हूँ कि आगे मैं एक हजार बच्चों की पढ़ाई वहां पे कर सकूँ तो मुझे समाज के हर वर्ग से उसके लिए मदद की आवशकता है, क्योंकि ये समाज का कारिया है, मैं आके लिए तो नहीं आगे बढ़ा सकती हूँ, इसलिए मैं दरखास करती हूँ सबसे, कि हमारी जो संस्ताय क्रांती जोती, उसे सब लोग मिलकर आगे बढ़ाएं, और य दो हजार बच्चों को अभी तक मैंने इस कार्य को, दो हजार बच्चों को मैंने अभी तक फ्री में पढ़ाई की हैं उन बच्चों की, अभी 55 बच्चे हैं मेरे पास, जिनका मैं खाना, पीना, शिक्षा, आरोग्य सब का ध्यान रखती हूँ, और नववी से आगे की हमारी संस्ता उठाती है तो ऐसे करके, पहले तो 25 थे बच्चे, फिर अभी 55 हो गए हैं और उसके लिए रहने के लिए मेरे पास निवारा नहीं था, तो उसके लिए मैंने पाँचकर अपनी खेती बेज़ कर उनके लिए निवारा बनवाया हैं, और अभी तो जो लड़के हैं उसके लिए तो किरा के लिए हमारे तरफ आया हुए हैं तो इतने सारे बच्चों का खर्चा जो है बहुत बड़ेगा इसलिए समाज के जो दान्शूर लोग है उनसे मैं रिक्वेस्ट करती हूं कि वो हमारी संस्ता को भेट दे हमारे बच्चों से बातचीत करें और उनके शिक्षा के लिए सर्कार इतना सब कुछ लोगों के लिए वो फैस्केटी दिरीजिया मतलब पीए मोदिया गयाना कि हम लोगों को बहुत आगे दिया लोगों को ले गया है तो आपको किस तरह की सरकार से तो मदद की जो अपेक्षाय हो तो मैं हर चुकि 2002 से मैं स्कूल चला रही हूं एसी ब बच्चों को मेरे पास 100 अच्छी बच्च थे तो उसके लिए भी मैं हम समगश कर रहे हैं तब से 17 सालों से उन स्कूल को भी ग्रैंड नहीं तक तो कैसे चलाएं क्योंकि जो कर्मचारे वो तो भुके पड़ा नहीं सकते बच्चों को हम भुका रख नहीं सकते तो इसलिए हाँ तो किसानों को आत्महत्या होने के बाद वो सरकार एक लाख या देड़ लाख रुपे दे देते हैं लेकिन उसमें से तो पूरा साल तक जिंदगी भर तो गुजारा नहीं कर सकते हैं जैसे नाम फांडेशन ने भी 25,000 रुपे या ट्रेनिंग कोर्से चलाए हैं उनको को एक-एक सिलाइं मशिन दी वे हैं लेकिन उससे तो उसका घुजारा नहीं होता जो उनकी आगे की प्डिभी है उनके आगे की पिडि को पढ़ने के लिए गुजारा करने के लिए जो साहेता चाहिए वह साहेता तो 25,000 रुपे एक साल में खर्चा होंगे पिर आगे की प श्री लंकर इस रिकार ने हैं तो आप क्या कहेंगे इस मैंने तो काफी लोगों से अपील की हुई है और बताने में बहुत खुशी हो रही कि बॉलीवुड से भी कई हस्ती आए वहां आके विजिट करके गई हैं उन्होंने भी वादा किया है कि हम इन बच्चों के प्रती अ क्योंकि मेरी इतनी जान पेचान है हाँ तो इनका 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 आपका रिलेशन क्या है आरे बस ये एक अच्छी सोशल वर्कर है सामा जी कारिय करता है इनके बारे में मुझे साल बर पहले मालूम पड़ा था तो जब मालूम पड़ा तो मैं आडसर ने जैसों के साल काश और एंक डी एक चीए आलगी है मैं एंटनेशनल मेंबर इसके अलावा इंटनेशनल व्लेसिट्य में में पी एदी का रिसर्च गायड भी हूं वैसे अभी इस गाइडन्स के लिए मार्ग दर्शन के लिए आते हैं तो उनको गाइडन करता रहता हूं मेरी तो वेबसाइट वगेरा नहीं है इमेल आईड़ी है कांचनवीर 1612 gmail.com जिनका पोस्ट कार्ट के उपर टिकीट के उपर टिकीट पर पोट हुआ है कि आप मेले आज उनसा तो क्या आप क्या गएडन्स सबसे पहले रविंद्रा औरोरा जी जो है वो मेरे पीता जी है उनके ऑफिस में मैं अब भी आया और आके देखा तो यह दोनों बैटे थे तो बात करते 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 मुझे इतना ज्यादा मुझे मन में फिल हुआ जो आज तो मीडिया उलना चाहिए तो मैंने हाईदर भाई को मैंने फोन किया जो बॉलिवूड की बाते जो है आज नंबर वान चनल है तो उनको बुराया तो उन्होंने आया और सबसे बड़ी बात है ज सिंगार के माधधम से इन की चीजों को वह आगे लेके आएंगे और मैं आज गरीबों का एक्टर हूँ तो लोग मुझे पचानते हैं गरीबों का एक्टर से लेकिन इस इंसान को देखने के बाद मिलने के बाद एक डाक टिकेट में इनका फोटो हैं मैं सलूर करता हूं मैं और उनको सिलंगा इनको एम एसे मनदब हर जिगा पे लाइब आइसे हिंदुस्तान का पहला इंसान है और छूपा हुआ हो एक ऐसी इनसान है वो भी छूपा हुआ है Warm महराष्ट में मुंबाई में तो इनको बहार निकलने के लिए मैं मीडिया को बुला है और थांक्यू सो मज फर मीडिया थांक्यू समाज रविंद्र व और वाजी जिन्नों ने इनको बोला जो कल्यांजी यह ऐसे एक इंसान है जो इनको मलब एक तो था दा बाद साइब करना बहुत मुश्किल है और आपको जो उपादी मिला है चाहे इंडिया से हो चाहे बाहर से हो इस उपादी के लिए मैं सलूड करता हूं मैं नहीं करता हूं इंडिया की जितना भी नागरिक है इन सब की तरफ से आपको मैं सलूड करता हूं क्योंकि एक भायत बरसे का मैं इ दुनिया से चला गया उनकी बच्चों को पाल रहे अरे आपने को दो बाद खुद के बच्चों को नहीं पाल पाता है आज इतनी बच्चों को पाल रहे तो मैं सभी से बिंती करता हूं प्लीज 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 एंजियों को हिल्फ करें पैसा नहीं चाहिए आपका आपके दिया हुआ कपड़ा या आपका कुछ भी अनाज हो वो अनाज कपड़ा कुछ भी हो आप इनको डान करें एक बार विजिट करें एंजियों में और विजिट करने के बाद प्लीज प्लीज आप लोग डान करें क्योंकि वो किसान जो है न वो हमारा बच्चा है किसान के खुकम मर रहे कॉछ अगर वू मैना मुस्के यह जाए हिल्प नहीं घर सरकार गर आम वंखार को रॉप एंध रहर के जब जानकारी हुई कल्यान जी ने बताया कि रवीन दरवरा जी के ओफिस में दो शक्षियत आये हुए हैं तो मैं बिना इन से मिले मुझे रहा नहीं गया मुझे लगा कि मुझे मिलना चाहिए और जब मैं यहां आके देखा और जानकारी मिली कि यह लोग पूरे दुनिया म पूरे बहुत सारे देशों में लोग जा चुके हैं बहुत अच्छा काम कर रहे हैं खासकर जो डाक टिकट पे इनका फोटो है और उस डाक टिकट को मैंने सूंख के देखा कि इतनी अच्छी महक है तो इसके लिए मैं केवल यह कहूंगा कि मुर्जाय हुए बाग में फू उसी तरह के मिलेगी यह बहुत खुशिक बात है खासकर इनके काम में ही वो खोशवू है कि हमें इनके काम से ही खुशवू लेना है उसके बाद डाक टिकट का खुश्वू तो हम लोग लेते ही रहेंगे हमारे शुब कामनाय है इन लोग के लिए आप की आवाज भी मैंने सुनी है और वो तुलसावाई होलकर जो की रानी लक्षिमवाई के पहले ही उन्होंने किया चालीस साल पहले अंग्रेजों खिलाप एक छेड़ा हुआ था और लड़ाई लड़ी थी तो वह गीत भी मैंने सुना काफी होजपूर्ण था तो मैं इनके लिए कहना चाहूंगा जो कि बहुत ही अच्छा जिसने भी लिखा आपने लिखा और गरेश अमोलकर जी उन्होंने लिखा है तो मैं